हेलो दोस्तों स्वागत या सूले को मेरे यूट्यूब चैनल पर यूसे कि यहां पर मेरे पास काफी सारा सेर्वो मॉटर है काफी सारा तो नहीं यहां पर कींट होई सेर्वो मॉटर है तो यहां पर अगर देखेंगे तो इसको पहले हम लोग अन्बक्सिंग करते हैं एक को घर लेते हैं यहां अगर देखेंगे तो यह कुछ इस प्रकर यह सर्वो मोटर आ रहा है तो मुझे पपेट के अंदर मैं दोस्तों यह दोनों चीज मिला है मुझे तो अगर यह देखेंगे यह मेरा सर्वो मोटर है यहां पर जो पुछ यह तींटो है यानि कि आप अगर किसी चीज को मांट करना चाहते हैं तो इसके मतलब से आप मांट कर सकते हैं इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि एक्चुली होता क्या है यहां पर अगर देखेंगे यह तींटो पीन है जहां पर आपको समझना होगा तो बीच बाला जो है यह आपका पोजिटिव है एंड यह आपको फाइट मतलब थोड़ा यह दो है यह आपका सिगनल पीन है यह आपका ग्राउंड फिन है तो यहां पर आफ दे सकते हैं सर्ब्रकमर्ट कर बीच में आप फॉजिटिव देंगे फिर ग्राउंड देंगे फिर उपर वाला जो पीन है यहां पर आप सीगनल पीन देंगे यानिकि आपका अगर अगर अट्रिनो बेस्ट ब्सट यह जो है इसको हम यहां पर लगा देते हैं जैसे कि यहां पर लग गया है और अभी यह जो एंगल है यह आपका कहीं पर भी आप सेट कर सकते हैं मानलो रोबोटिक प्रोजेट आप बना रहे हो तो कहीं भी किसी भी रोबोटिक प्रोजेट पर आप इसको इसनुमाल कर सकते ह क्योंकि दोस्तों without servo motor we can't make a robot and it's a real thing अगर आप कही पर भी देखेंगे तो servo motor से robot आपका चलता है तो मानलो अगर आपका जो आर्म है robotics project आपका जो आर्म हो गया उसको अगर आप कि उसको आपके requirement हिसाब से 30 डिग्री या फिर 90 डिग्री कुछ भी एंगल पर रूटेट करना चाहती हो तो अर्डरीनो पर आप सेट करेंगे यहां पर आप इसको प्रोवाइड करेंगे ताकि यह 30 डिग्री या फिर 60 या फिर 90 किसी भी एंगल पर यह मूब हो सकता है तो जै में ज्यादा कुछ है नहीं नेक्स्ट वीडियो में इसके उपर में प्रोजेट सब बनाऊंगा दूस्तों तो कीप वाचिंग डू लाइक तो सब्सक्राइब थेंक्स फर वाचिंग